नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। बिहार में इन दिनों मौसम काफ़ी तेज़ी से करवट ले रहा है। आपने देखा होगा पिछले दो दिनों से लगातार कभी आसमान में बादल छा जाते हैं तो कभी धूप निकल आता है। इसके साथ ही कई जिलों में बारिश, वज्रपात और आंधी भी देखी गई है। एक बार फिर से बिहार की राजधानी Patna समेत राज्य के तेरह जिलों के लिए चेतावनी जारी कर दी गई है मौसम विभाग के द्वारा। और क्या कहा गया है इसमें हम आपको बताने जा रहे हैं। Patna में गुरुवार को दिन की शुरुआत आसमान पर बादल छाने और तेज हवाओं से हुई। Patna के साथ ही गया, बेगूसराय, नालंदा, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, मधुबनी, समस्तीपुर, मुजफ्फरपुर, पश्चिम और पूर्वी चंपारण, समस्तीपुर, सीतामढ़ी, शिवहर, सारण, गोपालगंज, सिवान, सुपौल, सहरसा और मधेपुरा सहित बिहार के 28 जिलों में तेज हवा, आंधी तूफान के साथ हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई। मौसम विभाग ने शुक्रवार को Patna, गया सहित बिहार के तेरह जिलों में तेज हवा, बारिश, वज्रपात के लिए एक बार फिर से चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग के मुताबिक एक चक्रवाती हवा पूर्वी उत्तर प्रदेश से होते हुए बिहार और झारखंड तक फैला हुआ है। इसके साथ ही पूर्वी और उत्तर पूर्व सिस्टम की सक्रियता की वजह से बिहार के सभी हिस्सों में मौसम में तेजी से बदलाव हो रहा है। शुक्रवार देर शाम से हवा का रुख पछुआ हो जाएगा, जिसकी वजह से आसमान पर बादल छाने के बाद भी तापमान में हल्की वृद्धि होगी। शनिवार को देर शाम से हवा के रुख एक बार फिर से पश्चिमी की तरफ शिफ्ट होगा। हवा की दिशा से मौसम का मिजाज बदल रहा है। अचानक पूर्वा हवा बादल समेट कर लाती है और गरज के साथ बूंदाबांदी और बारिश की फुहार से मौसम को कूल कूल कर देती है। मौसम सुहाना जरूर हो जाता है, लेकिन इससे किसानों का लगातार नुकसान हो रहा है। फिलहाल मौसम ऐसा ही बने रहने की वजह से पूर्वानुमान में कहा जा रहा है कि कुछ और जिले हैं, Patna समेत बिहार के तेरह जिले हैं जहां पर वज्रपात, बारिश के साथ आंधी की संभावना है और इसके लिए चेतावनी भी जारी कर दी गई है। भागलपुर और आसपास के क्षेत्रों में मौसम में बदलाव जारी रहेगा, जिससे गर्मी की तपिश से राहत मिलेगी, लेकिन किसानों के लिए ऐसा मौसम घातक रहेगा। 30 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पुरवैया हवा का तेज झोंका भरी आंधी अचानक आ जाएगी। बादल गरजने लगेंगे और बूंदाबांदी के साथ बारिश भी होगी, जिससे मौसम खुशनुमा होगा। लेकिन खेती के लिए, किसानों के लिए मौसम जहां आम के मंजर, टिकोले, सब्जी की खड़ी फसल और खलिहान पर थ्रेसिंग के लिए रखी फसल का नुकसान देखेंगे तो जाहिर है उन्हें इससे मायूसी ही हाथ लगेगी। तो जाहिर है बिहार में एक बार फिर से राजधानी Patna समेत तेरह जिलों के लिए चेतावनी जारी की गई है। लगातार पिछले दो तीन दिनों से मौसम में आपने बदलाव देखा होगा। मौसम करवट ले रहा है, आसमान में बादल छाए रह रहे हैं, मौसम खुशनुमा भी हो रहा है, गर्मी से लोगों को राहत भी मिल रही है, लेकिन लगातार आंधी और तूफान की वजह से बारिश की वजह से और वज्रपात की वजह से किसानों के फसलों का भी नुकसान हो रहा है, जिसकी भरपाई के लिए उन्हें लगातार माथापच्ची करना पड़ता है। अब बिहार में एक बार फिर से जो चेतावनी जारी किया गया है, देखने वाली बात यह होती है कि मौसम विभाग द्वारा जो अलर्ट जारी किया गया है, कहा गया है कि तेरह जिलों के लोगों को सतर्क रहना होगा, सचेत रहना होगा। आसमान से बिजली गिरने की संभावना जताई गई है और ऐसे में हिदायत भी दी गई है कि आप घरों से बाहर ना निकलें। वैसे भी कोरोना महामारी का दौर चल रहा है, कोरोना संकट का दौर चल रहा है, आपको घरों में रहने की ही सलाह दी गई है और मौसम विभाग का भी यही कहना है कि फिलहाल मौसम में लगातार बदलाव हो रहा है, मौसम करवट ले रहा है, आसमान में बादल छाने के बाद बारिश भी हो रही है, वज्रपात भी हो रहा है, तो ऐसे में सबको सतर्क रहने की ज़रूरत है। आप बने रहें Live Cities के साथ, तमाम खबरें आपको देंगे, लेकिन उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, इसके अलावा Twitter पर ज़रूर फॉलो करें। धन्यवाद।